हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस करें Rajasthan Patrika Newspaper Jaipur edition 26 June. Video के संबंध में कोई क्वेरी या डाउट्स हो तो आप मुझे लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में या मुझे Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी तरीके। पेज नंबर में बात की जा रही है नए वेरिएंट की। बीकानेर में ये एक नया केस पाया गया है इस वेरिएंट का। ये है डेल्टा प्लस वेरिएंट। नाम याद रखिएगा, डेल्टा वेरिएंट पहले भारत में मिल चुका है। इसके अलावा कप्पा वेरिएंट भी है जो भारत का है। मैंने आपको बताया था कटप्पा से याद, याद रखिएगा उसको। तो यहाँ पर डेल्टा में अब प्लस वर्जन आया ये, तो इसका नया वेरिएंट निकल के आया है जो कि खतरनाक है डेल्टा से भी ज़्यादा। तो एक जून को संक्रमित मिली पैंसठ साल की महिला में मिला यह वेरिएंट। तो बीकानेर की बात की जा रही है, यहाँ पे डेल्टा प्लस वेरिएंट का भी मरीज मिल चुका है, पहला मरीज मिला है Rajasthan के अंदर। तो ये बात यहाँ पे की जा रही है। हालांकि इनकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, ये बात यहाँ पे बताई गई है। तो उसमें एक चीज़ ये भी बताई गई है कि टीके की दोनों डोज लग चुकी थी इनके, इसीलिए नहीं बिगड़ी इनकी तबीयत, मतलब कि इनको हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है इस वेरिएंट से संक्रमित होने के बावजूद भी। तो इसीलिए ज़्यादा फोकस दिया जा रहा है सरकार के द्वारा कि आप जल्द से जल्द अपनी वैक्सीन लगवाइए, दोनों डोज जो भी आपके टाइमली होती हैं उनको आप पूरी कराइए, ताकि आप इस प्रकार की ये जो महामारी है, ये जो वायरस है, इससे आपको बचाव मिल सके इस वैक्सीन के द्वारा। तो इसकी इतनी ज़्यादा मतलब इसीलिए सरकार के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं। तो बताया जा रहा है कि भारत में डेल्टा प्लस का बढ़ता डंक, अमेरिका ब्रिटेन भी चपेट में है इसकी। तो ये बात यहाँ पे बताई गई है। तो आप भी सतर्क रहिएगा, सावधान रहिएगा और अपनी वैक्सीन लगाते, मतलब जो भी आपकी बन रही है, जो भी आपको लगता है कि वैक्सीन यदि आपके लिए अवेलेबल है सरकार की तरफ से, तो आप जल्द से जल्द उसे लगवाइए। ये आपको ऐसा करना आपके लिए ज़रूरी भी है और आप इस प्रकार से सरकार को, समाज को भी आप मदद करते हैं, इस प्रकार से वायरस को रोकने में मदद करते हैं। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो नाम याद रखिएगा, डेल्टा प्लस वेरिएंट है ये, जो कि Rajasthan में मिला है इसका पहला मरीज बीकानेर के अंदर। यहाँ पे बात की जा रही है, ये है रविशंकर प्रसाद जो कि सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं। तो इनका ट्विटर हैंडल जो है वो सस्पेंड कर दिया गया है तकरीबन एक घंटे के लिए। रीज़न आपको पता ही होगा कि काफ़ी ज़्यादा टकराव देखने को मिल रहा है भारत सरकार और जो ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे कि गूगल, Facebook, ट्विटर, इस प्रकार के जो हैं, 26 मई से जब से भारत सरकार के द्वारा नई गाइडलाइन लेके आई गई है तो उसके बाद से टकराव देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे एक एक्ट की बात की गई है, उस एक्ट के आधार पर रविशंकर प्रसाद जी का यहाँ पे ट्विटर अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया था। ये एक्ट है the US digital millennium copyright act 1998, यानी कि यूएसए का ये एक एक्ट है कॉपीराइट एक्ट, जिसके आधार पर इनके अकाउंट को, ट्विटर अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया एक घंटे के लिए यहाँ पे इस एक्ट के आधार पे। तो ये जो एक्ट है ये कॉपीराइट की बात करता है ये एक्ट, और ट्विटर जैसी जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं Facebook, ट्विटर, ये सारे के सारे यूएसए में रजिस्टर्ड हैं, तो वहाँ के लॉ के अनुसार ये काम करते हैं दुनिया के अंदर। तो इसी के आधार पर इन्होंने रविशंकर जी का ट्विटर हैंडल जो अकाउंट है वो सस्पेंड कर दिया। इस न्यूज़ के अंदर एक ऐप की बात की जा रही है, सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है कू, जो कि भारत का ही डेवलप्ड कू है। जो कू सोशल मीडिया एक प्लेटफॉर्म है, भारत का है, भारत के द्वारा डेवलप्ड है। तो ये आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। हो सकता है कि ये एक ऑल्टरनेट के तरीके पे निकल के आ सकता है भारत के अंदर और अन्य कई देशों में भी आने वाले समय में ये इसका एक सब्स्टिट्यूट भी हो सकता है, जिस प्रकार से टकराव की स्थिति देखने को मिल रही है ट्विटर और भारत सरकार के बीच में। यहाँ पे बात की जा रही है चीन के द्वारा इसका एक प्रोजेक्ट है, बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट। तो आप देखिए अरुणाचल की सीमा को भी यहाँ पे ये जोड़ने की बात की जा रही है। अरुणाचल प्रदेश आपको पता है नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट है भारत की, तो ये बिल्कुल यहाँ पे ईस्टर्न वाले पार्ट पे है। सबसे ऊपर आप देखेंगे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और फिर मिजोरम। तो इस प्रकार से है पूरे के पूरे ये नॉर्थ से साउथ में। तो यहाँ पे जब आप देखेंगे तो अरुणाचल प्रदेश के ऊपर ये देखिए आप, ये है अरुणाचल प्रदेश यहाँ पे। फिर ये जो एरिया है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये भारत के बाहर के एरिया है, नेपाल है यहाँ पे, सिक्किम हो जाता है, भूटान है यहाँ पे। तो बात की जा रही है ल्हासा, ये तिब्बत के अंदर है ल्हासा। यहाँ से ये जो लाइन है रेलवे लाइन, अरुणाचल प्रदेश के जो स्टेट है इसके पास में एक पॉइंट है, एक जगह है, इसका नाम है नियांगी, नियांगची। तो नियांगची इसका नाम है, इस प्लेस का नाम है। इसको कनेक्ट किया जा रहा है बुलेट ट्रेन से। आप इस मैप के थ्रू भी देख सकते हैं, ये है ल्हासा, यहाँ पे देख सकते हैं भूटान के ऊपर तिब्बत वाला जो एरिया है। यह नियांगची, ल्हासा से नियांगची, नियांगची से चाइना के अंदर यान और फिर चेंगदू, ये चार पॉइंट हैं, इनको कनेक्ट किया जा रहा है बुलेट ट्रेन के तहत। तो ये इस प्रकार का जो प्रोजेक्ट है चाइना का, ये यहाँ पे चलाया जा रहा है। तो अब इसको लेकर के हो सकता है कि भारत और चीन के बीच कुछ चीज़ें, कुछ तनाव जैसी स्थिति भी पैदा हो सकती है। कहीं अगर कुछ डिस्प्यूटेड मैटर यदि निकल के आते हैं, आपको पता है अरुणाचल प्रदेश के लोगों को चीन के द्वारा बोला जाता है कि आपको वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है, हम आपको स्टेपल वीज़ा देते हैं। स्टेपल यानी कि वो जो उनको एक प्रकार से वीज़ा का जो फॉर्मल रिक्वायरमेंट होता है वो लेने की ज़रूरत नहीं होती है। स्टेपल वीज़ा के थ्रू अरुणाचल प्रदेश के लोग चाइना के अंदर एंट्री कर सकते हैं। इस प्रकार का प्रोविज़न किया जाता है चाइना के द्वारा वहाँ के अरुणाचल प्रदेश के लोगों के लिए। वो बोलते हैं कि अरुणाचल प्रदेश के लोग चीन का ही हिस्सा हैं। तो इस प्रकार की हरकतें भी की जाती हैं। तो आप देखिए यहाँ पे ये जो प्रोजेक्ट है चेंगडू और यान वाला, तो first segment of the line within Sichuan province from Chengdu to Ya'an, तो ये चाइना का ही प्रोवाइंस है, इसकी बात जो की जा रही है। तो चेंगडू से यान का ये जो पार्ट है ये कंप्लीट हो चुका है 2018 में। इसके अलावा ये बात की जा रही है यहाँ पे न्यांगची से और यान के बीच में, यानी कि ये न्यांगची और यहाँ यान के बीच में ये प्रोजेक्ट है, ये काफ़ी डिस्टेंस है इस एरिया का, तो ये 2030 तक कंप्लीट होगा। इसके अलावा ल्हासा और न्यांगची के बीच में प्रोजेक्ट है ये ये कंप्लीट हो चुका है। तो कहीं ना कहीं चाइना है इस प्रकार की हरकतें कर रहा है, अपना जो एक्सपोर्ट है उसको बढ़ाने का काम कर रहा है, यहाँ कनेक्टिविटी बढ़ाने का काम कर रहा है इस एरिया में। आपको पता है यहाँ पे ये जो वैली है यहाँ पे एक, ये मुझे नाम इसका बताइए आप, कौन सी वैली है डिस्प्यूटेड रहती है यहाँ पे, ये काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूटेड रहती है यहाँ पे, आपको पता होगा कई बार टकराव देखने को मिला है भारत और चीन के बीच में। इसमें भूटान का भी एक मेजर रोल रहता है, तो ये कई बार इश्यूज रहते हैं, चर्चा में रहते हैं ये, तो इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। और इस वैली का नाम मुझे कमेंट उसमें कमेंट करके बताइए उसका नाम क्या है। <clears throat> यहाँ बात की जा रही है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, पैन आधार लिंक की जो अवधि है उसको बढ़ा दिया गया है अभी, तो ये अभी कर दिया तीस सितंबर, पहले इसकी डेडलाइन थी तीस जून। इसमें क्या था कि यदि आपका पैन नंबर है, पैन कार्ड जो है आपका, यदि आधार से लिंक नहीं है तो आपके ऊपर तीस जून के बाद वन थाउजेंड की मिनिमम पेनल्टी थी, यदि आपको आईटीआर या जो भी अपनी रिक्वायरमेंट है फाइनेंशियल वो पूरी करनी है उसके लिए। तो अब इसको बढ़ा करके तीस सितंबर कर दिया है और रिलैक्सेशन दे दिया है कि आप तब तक लिंक कर सकते हैं। तो यदि आपने लिंक नहीं किया है अपना पैन नंबर आधार से, तो आप जल्द से जल्द इसे लिंक कर लीजिए ताकि आपको कोई मुसीबत ना उठानी पड़े आने वाले समय में और कोई पेनल्टी भी पे ना करनी पड़े। एफ ए टी एफ की बात की जा रही है तो पाकिस्तान को फिर से ग्रे सूची में इन्होंने बरकरार रखा है। एफ ए टी एफ ने फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है, तो इनके द्वारा बताया गया है कि आतंकियों पर कार्रवाई नहीं करने के कारण पाकिस्तान को ग्रे सूची में बरकरार रखा है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, काफ़ी समय से ग्रे लिस्ट में ही पाकिस्तान, और फिर से इसको ग्रे लिस्ट के अंदर डाल दिया है एफ ए टी एफ के द्वारा। तो ये इस प्रकार की चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ये इंपॉर्टेंट एक आर्टिकल है यहाँ पे, बहुत ही अच्छा और आपके लिए यूज़फुल भी है, डेली लाइफ में इस्तेमाल होती हैं चीज़ें ये। तो बात की जा रही है डी आई सी जी सी की, तो मैं बताऊंगा इसके बारे में अभी डिटेल में चर्चा करेंगे हम क्या है ये बॉडी। तो आपको पता होगा कि बैंक डूबने की बात काफ़ी ज़्यादा होती रही है और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात की जा रही है पी एम सी बैंक की, पंजाब महाराष्ट्र कॉरपोरेशन बैंक की, जो कि जिसकी स्थिति, जिसकी हालत अभी ख़राब हो गई थी, यानी कि ये एक तरीके, एक तरीके से दिवालिया होने वाला था, तो इसको दूसरे बैंक के साथ यहाँ पे मर्ज कर दिया गया है। तो यहाँ बात की जा रही है कि बैंक में बैंक डूबने पर सुरक्षित रहती है पाँच लाख तक की रकम, यानी कि ये जो बताया गया है कि पहले ये जो अमाउंट था ये कम हुआ करता था, इसे अब पाँच लाख कर दिया, यानी कि कोई बैंक यदि दिवालिया होती है या डूबती है तो आपका जो पैसा उसमें जमा है उसकी लिमिट जो है वो पाँच लाख है, यानी कि आपका पाँच लाख तक का रुपया उसमें इंश्योर्ड रहता है। इस प्रकार का प्रोविज़न किया जाता है। तो यहाँ पे बात की जा रही है कि 50% से अधिक होने के कारण 12 बैंक सबसे ज़्यादा सुरक्षित हैं। ये 12 बैंक की बात की जा रही है जो एस बी आई जैसी पी एस यू है, जो इंपॉर्टेंट राष्ट्रीयकृत और गवर्नमेंट जो बैंक हम बोलते हैं उनको, तो उनमें आपके पैसे ज़्यादा सुरक्षित हैं, इनकी बात यहाँ पे की जा रही है। ये तो 5 लाख तक की रकम है, ये आपका अमाउंट पता होना चाहिए इसके बारे में।
और पता होना चाहिए कि ये जो बात की जा रही है DICGC की, यहाँ पे कौन सी बैंक इसके अंदर शामिल रहती हैं, तो ये है कॉमर्शियल एवं कोऑपरेटिव बैंक। ये जो बैंक है इस प्रकार की, ये मतलब इस प्रकार के नेचर की जो बैंक है, याद रखिए कॉमर्शियल और कोऑपरेटिव आपसे पूछा जा सकता है ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम में कि किस प्रकार की बैंक इसके अंदर शामिल है, तो कॉमर्शियल और कोऑपरेटिव ये दोनों बैंक DICG से इनका बीमा है, मतलब कि आपका जो पैसा है इस लिमिट तक यहाँ पे इंश्योर्ड रहता है। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बन जाता है। बात की जा रही है कि जब कोई PSU बैंक संकट में होता है तो RBI इसे मजबूत PSU के साथ मिला देता है, यानी कि जैसे कि PMC जो है तो इसे मजबूत PMC के PSU के साथ मिला दिया, यानी कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जो बैंक होती है उनके साथ मिला दिया है, जिससे कि ये जो इसकी स्थिति है उसमें सुधार लाया जा सके। तो ये बात इसी की की जा रही है। तो आप देखते हैं हम इसके बारे में कुछ और चीज़ें डिटेल में। तो सबसे पहले आप इसका नाम याद रखिएगा, deposit insurance and credit guarantee corporation, इसको बोलते हैं DICGC। ये कैसे बनाया गया, इसके लिए एक एक्ट लाया गया था, deposit insurance and credit guarantee corporation act 1961। ये पार्लियामेंट के द्वारा इस एक्ट को लाया गया था, उसके आधार पर ये कॉरपोरेशन का निर्माण किया गया, डिपॉजिट इंश्योरेंस। तो आप जो डिपॉजिट कराते हैं बैंक के अंदर, वहाँ पर आपको एक इंश्योरेंस दिया जाता है कि इतने अमाउंट तक आपकी राशि बैंक के अंदर सुरक्षित है, चाहे आपका बैंक डूब जाए। लेकिन कौन से बैंक, जो मैं आपको बता के चुका हूँ अभी, कॉमर्शियल बैंक और कोऑपरेटिव बैंक, ये दो बैंक की श्रेणी है जो कि यहाँ पे इसमें शामिल किए गए हैं। तो बताया गया DIGC जो है ये 1978 में एग्जिस्टेंस में आया था, इसके बारे में सारी बात बताई गई। तो एक्ट के बारे में याद रखिएगा और इसकी फुल फॉर्म आप जरूर याद रखिएगा। यह बताया गया कि it serves as a deposit insurance and credit guarantee for banks in India. तो ये डिपॉजिट इंश्योरेंस की बात यहाँ पे करता है। ये फुली ओन्ड सब्सिडी है, सब्सिडरी है, ये RBI के तहत आता है, मतलब कि पूरा का पूरा गवर्नमेंट का है ये। ये जो कॉरपोरेशन है यहाँ पे, ये प्राइवेट सेक्टर की नहीं है, गवर्नमेंट द्वारा ओन्ड है ये। तो इसीलिए इस पर इतना ज़्यादा भरोसा है, मतलब कि लोगों को उनका पैसा इसमें सुरक्षित रहता है। जैसे कि हम LIC की बात यहाँ पे करते हैं। तो DICGC इसमें काम कैसे होता है ये आप देख सकते हैं। 10 पैसा पर 100 रुपीज़, मतलब कि 100 रुपये जब डिपॉजिट होते हैं तो वहाँ पे 10 पैसा चार्ज किया जाता है, किससे, बैंक से। यानी कि ये बैंक है और ये आप हैं कस्टमर, आप यहाँ पे पैसा जमा कर रहे हैं अपना, आपने पैसा जमा किया 100 रुपया, तो 100 रुपये पे 10 रुपया किसको पे करना है, बैंक को। ये आपसे नहीं लिया जाएगा, ये बैंक के द्वारा पे करना है। 100 रुपये पे 10 पैसा पे करना है किसको, DICGC को। ये इस पैसे से ही ये इसमें एक प्रकार का ग्रुप इंश्योरेंस जैसा हो जाता है। इसी पैसे के बेसिस पे आपको इंश्योरेंस मिल जाता है, जो अब मैं बात बता रहा हूँ आपको 5 लाख रुपए की, कि आपका 5 लाख रुपए का जो अमाउंट है वर्तमान समय में वो सुरक्षित है बैंकों के अंदर, चाहे बैंक दिवालिया हो जाए। तो इस प्रकार से इसका मैकेनिज्म है, ये काम करता है। The premium paid by the insured banks, जो बैंक इंश्योर करती है उसके द्वारा ही प्रीमियम पे करना है।
यहाँ पे लिखा है not to be passed on to the depositors, यानी कि जो पैसा जमा करने वाले लोग हैं उनको पास ऑन नहीं करना है। ये जो अमाउंट है दस पैसे सौ रुपये पे, इसकी बात की जा रही है यहाँ पे। तो D I C G C last revise the deposit insurance cover to one lakh, यानी कि डी आई सी जी सी ने एक लाख कवर इसको किया था। कब ये किया था? उन्नीस सौ तिरानवे में। पहले इसकी जो लिमिट थी वो थी तीस हज़ार उन्नीस सौ अस्सी में, यानी कि उन्नीस सौ अस्सी में आपका जो अमाउंट था वो तीस हज़ार रुपये तक सुरक्षित था बैंक के अंदर, जिसे उन्नीस सौ तिरानवे में बढ़ा करके कर दिया गया एक लाख। लेकिन इसके बाद एक कमेटी आई थी, दामोदरन समिति। दामोदरन समिति आई थी कस्टमर सर्विस इन बैंक्स दो हज़ार ग्यारह। इसने रिकमेंड किया कि ये जो अमाउंट है एक लाख, इसे फाइव टाइम किया जाना चाहिए। इसका मतलब है पाँच लाख किया जाना चाहिए। तो आपने सुना होगा जब से पीएमसी बैंक घोटाला निकल के आया तभी से, आई थिंक दो हज़ार अठारह से है ये इशू, दो हज़ार अठारह या उन्नीस से, तब से ये निकल के आई है चीज़ें कि अब ये जो इंश्योरेंस है ये वर्तमान में पाँच लाख रुपए तक का आपको इंश्योरेंस है। अब ये कैसे होता है, मान के चलिए आपका, आपके पास दो अकाउंट हैं, एक है एसबीआई में और एक है आपका पीएनबी में। तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे आपने पाँच चार लाख रुपए जमा कर रखे हैं और इस बैंक में आपने पाँच लाख जमा कर रखे हैं, टोटल आपके अमाउंट हो गए नौ लाख। तो ये बैंक जो है इसकी लिमिट है पाँच लाख की और इसकी भी पाँच लाख की लिमिट है। तो आपका जो नौ लाख रुपया है वो सुरक्षित है बिल्कुल, चाहे बैंक दिवालिया हो जाए चाहे बैंक डूब जाए, आपके नौ लाख रुपए यहाँ पे सुरक्षित हैं इस एक्ट के तहत, इस कॉरपोरेशन के तहत, deposit insurance and credit guarantee corporation. तो आई होप कि आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा मैकेनिज्म कि कैसे काम करता है डी आई सी जी सी और ये एक्ट कब आया था। तो ये एक्ट भी आप याद रखिएगा और बैंक को इसके लिए कुछ चार्जेस पे करने होते हैं। यहाँ बात की जा रही है पासपोर्ट की रैंकिंग की। तो पासपोर्ट की रैंकिंग में भारत का पासपोर्ट इकसठवें स्थान पर रहा है यहाँ पे। तो ये रैंकिंग निकाली है आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार। जर्मन पासपोर्ट सबसे ताकतवर है, जबकि दो हज़ार अठारह और दो हज़ार उन्नीस में जर्मन दूसरे स्थान पर था। जर्मनी का मोबिलिटी स्कोर एक सौ सैंतीस है, लेकिन भारत का मोबिलिटी स्कोर आप देख सकते हैं पचपन है। भारत इस सूची में इकसठवें स्थान पर है। तो आप देखिए भारत की जो ग्लोबल रैंक है पासपोर्ट की रैंकिंग में वो है इकसठवीं, मोबिलिटी स्कोर इसका पचपन है। तो ये इंपॉर्टेंट है इसकी, इसकी रैंकिंग क्या है पासपोर्ट की, इकसठ। तो दो हज़ार अठारह में अमेरिका इस सूची में टॉप तीन में था, लेकिन वो है बारहवें स्थान पर है। पाकिस्तान के पासपोर्ट की रैंक अस्सी है, यानी कि हमारी भी बात है। सिर्फ सात देशों में पार्क के पार्क पाकिस्तान के नागरिक बगैर वीज़ा के जा सकते हैं। भारत के पासपोर्ट से बीस देशों में बिना वीज़ा यात्रा की जा सकती है। भारत की पासपोर्ट ताकत भी घटी है, भारत तेरह स्थान गिरकर इकसठवें पर आ गया है। भारतीय पासपोर्ट से यात्रा पर बीस देशों में वीज़ा की ज़रूरत नहीं है। भारत का मोबिलिटी स्कोर पचपन है।
जर्मन पासपोर्ट धारक 100 देशों में बगैर वीज़ा के जा सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि जो पासपोर्ट रैंकिंग है, मतलब इसकी रैंकिंग डिसाइड करती है कि आपका पासपोर्ट, आपके देश का पासपोर्ट कितना ताकतवर है। आप देख सकते हैं जर्मन का पासपोर्ट कितना ताकतवर है कि इतना पावरफुल है कि वो 100 देशों में बिना वीज़ा के यात्रा कर सकता है। तो ये होती है पासपोर्ट की जो पावर है, उस देश की पावर है कि उसके पासपोर्ट की कितनी ज़्यादा क्रेडिबिलिटी है दूसरे देशों के अंदर कि बिना वीज़ा के उनको अलाउ किया जा रहा है, एंट्री दी जा रही है उनको। तो ये रैंकिंग जो निकाली जाती है इसी के बेसिस पर निकाली जाती है। तो भारत की रैंकिंग और यहाँ पे गिर गई है, अब ये इकसठवें स्थान पर आ गई है, पहले इससे भी अच्छी थी बताया जा रहा है ये। तो इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, रैंकिंग ज़रूर याद रखिएगा, इस प्रकार के प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। यहाँ बात की जा रही है नए ओलंपिक जो अभी होने वाले हैं 2021 में, 2020 के ही ओलंपिक हैं जिनको पोस्टपोन किया जा रहा है और 2021 में आयोजित होने वाले हैं। तो यहाँ पे पांच नए स्पोर्ट्स को शामिल किया गया है, उनके नाम आपको ज़रूर पता होना चाहिए। ये है सर्फिंग, मैंने कल ही आपको बताया था, जो पानी की लहरें होती हैं उस पर सर्फिंग करी जाती है। स्पोर्ट क्लाइंबिंग, स्केट बोर्डिंग, बेसबॉल और कराटे, ये पांच नए गेम्स हैं जिनको कि यहाँ पे शामिल किया गया है इस बार के नए ओलंपिक में। यहाँ आप देख सकते हैं लीड क्लाइंबिंग के बारे में बात की गई है। ये जो क्लाइंबिंग है, एक ऊंची दीवार पर रस्सी के सहारे छोटे छोटे पत्थरों पर होते हुए चढ़ाई की जाती है। रस्सी के सहारे लीडर सबसे आगे होता है। देखा होगा आपने क्लाइंबिंग करते हुए, कई बार वीडियोस में देखा होगा इस प्रकार की, न्यूज़ चैनल में भी देखा होगा, दिखाते हैं यहाँ पे जो भी माउंटेन्स होते हैं वहाँ पे ऊंचाई पर चढ़ते हुए। तो इस वाले स्पोर्ट को भी शामिल किया गया है। यहाँ स्पीड क्लाइंबिंग की बात की जा रही है। सीधी दीवार पर छोटे छोटे रॉक्स के सहारे तेज़ी से चढ़ना होता है। इस स्पर्धा में स्पीड बेहद अहम होती है। यह स्पर्धा कृत्रिम रूप से तैयार की गई दीवार पर होती है। और बॉर्डरिंग की बात यहाँ पे की गई है। आउटडोर में छोटी चट्टान या इंडोर में कृत्रिम रूप से तैयार की गई चट्टान पर यह स्पर्धा होती है। स्पर्धा में किसी भी तरह का उपकरण प्रयोग में नहीं लाया जाता है। तो ये कुछ कंपटीशन, ये कुछ स्पोर्ट्स के बारे में यहाँ पे बताया गया है, क्या होते हैं bouldering, speed climbing, lead climbing, तो ये इनको डिफाइन किया गया है। ये पांचों जरूर आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस बार के ओलंपिक के हिसाब से कि कौन-कौन से नए स्पोर्ट्स शामिल किए गए हैं। पिनाका रॉकेट की बात की जा रही है, इसका सफल परीक्षण किया है, डीआरडीओ के द्वारा विकसित है, स्वदेशी रॉकेट है। सबसे पहली इंपॉर्टेंट दो चीज़ें यही हैं कि स्वदेशी है तो इसका मतलब इसको डीआरडीओ ने बनाया है। तो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने उड़ीसा के एकीकृत परीक्षण रेंज, चांदीपुर रेंज आपसे पूछा जा सकता है कहाँ पर स्थित है, तो उड़ीसा के अंदर स्थित है। गुरुवार और शुक्रवार को अधिक रेंज तक मार करने वाले स्वदेशी पिनाका रॉकेट का सफल परीक्षण यहाँ पे किया गया है। तो पिनाका याद रखिएगा, पिनाका जो नाम है ये शिवजी के धनुष से निकाला गया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। शिवजी का जो धनुष था उसको बोला जाता था पिनाका, वहाँ से नाम दिया गया है इस रॉकेट को पिनाका। इसको जो नेविगेशन देने का काम करता है, यानी गाइड करने का काम जो होता है कि रॉकेट को किस दिशा में जाना है, तो इसके लिए है Indian regional navigation satellite system I R N S S. मतलब ये इसको गाइड करता है कि कहाँ पे जाना है इस रॉकेट को, तो ये इंपॉर्टेंट सिस्टम हो जाता है, इसके बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसके बारे में, तो आप ज़रूर नोट कर लीजिएगा, ये कई बार पूछी जाती हैं। तो मुझे आशा है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि और भी लोग वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। आप मुझे अपने सुझाव कमेंट में भेज सकते हैं या मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।